Hello doston, Gizmo Times Hindi में आपका स्वागत है। मेरा नाम है चेतन और ये है Redmi K30 Ultra, जो शायद भारत में आए, जो शायद ना लॉन्च हो, मगर हमारे पास ये डिवाइस आ चुका है और हम इसके थोड़े स्मार्टफोन टेस्ट कर रहे हैं। जैसे गेमिंग रिव्यू हमारा गेमिंग जोश चैनल पर जा रहा है। यहाँ पर हम करने वाले हैं क्विक अनबॉक्सिंग और इसका एक कंप्लीट फीचर ओवरव्यू एंड एक क्विक हैंड्स ऑन कर रहे हैं यहाँ पर। सो ये Redmi K30 Ultra 2010 to 20 यहाँ पर जो मेंशन किया गया है, टेन ईयर्स एनिवर्सरी है, टेंथ एनिवर्सरी कंपनी की। सो ये एक इनके लिए एक स्पेशल डिवाइस रहेगा क्योंकि ये आ रहा है वैसे एक नए चिपसेट के साथ। इसमें जो चिपसेट है वो है MediaTek Dimensity thousand plus, एक नया चिपसेट है इनके इस मार्केट में। अगर आप देखो तो अभी तक तो भारत में एक स्मार्टफोन भी इस चिपसेट के साथ नहीं आया। अगर आ जाए तो एक बड़ा धमाका हो सकता है, बहुत सारे स्मार्टफोन आ जाएंगे एक ही साथ मार्केट में इस चिपसेट के साथ, क्योंकि अभी तक जितना हमने यूज़ किया है इसके परफॉर्मेंस के बारे में बता सकता हूँ कि काफ़ी एक डिसेंट परफॉर्मेंस दे रहा है। मगर इसके अगर हम स्पेक्स की बात करते हैं तो हम यहाँ पर देखेंगे Dimensity thousand plus seven nanometer chipset है, मतलब ये एक फ्लैगशिप लेवल चिपसेट है। उसके साथ साथ ये आ रहा है एक full H D plus AMOLED display के साथ six point six seven inch और इसका प्राइमरी कैमरा रहेगा sixty four megapixel sensor camera, stereo speakers है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी यहाँ पर आपको मिल रहा है। चलो इसका बॉक्स खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर आपको क्या क्या मिल रहा है। तो यहाँ पर पहली बात बॉक्स पे अगर आप देखोगे तो ये है six G B variant one twenty eight G B storage के साथ आ रहा है और थोड़े स्पेसिफिकेशन तो यहाँ पर भी दिए गए हैं। टाइप सी टू ऑडियो, इसका मतलब है इसमें आपको U S B type C audio ही मिल रहा है, हेडफोन जैक नहीं है। तो वैसे तो डिवाइस अच्छा है मगर ये एक बहुत बड़ी कमी होती है जब स्मार्टफोन फ्लैगशिप्स में आप कंपनीज को देखते हैं कि वो निकाल ही दे रहे हैं हेडफोन जैक, तो दिक्कत की बात होती है। ये Xiaomi का टैगलाइन है, always believe that something wonderful is about to happen. ये काफ़ी टाइम से इनका सेम टैगलाइन जो है वो तो वही रहेगा, तो वही यहाँ पर आपको दिख रहा है। तो यहाँ पर एक ट्रांसपेरेंट कवर मिल रहा है, उसके साथ साथ बुकलेट्स मिल जाएंगी और यहाँ पर एक type C to three point five M M adapter भी मिल रहा है। तो ये बॉक्स के अंदर तो आपको मिल रहा है, अच्छी बात है, मगर वैसे हेडफोन जैक ना होना ही एक बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हैं हम। और यहाँ पर आपको एक सिम इजेक्टर टूल भी मिल रहा है। अब नेक्स्ट यहाँ पर आप देख सकते हो ये है स्मार्टफोन जो हमने अभी तक काफ़ी देर तक यूज़ किया है, काफ़ी टाइम से मैं इसको टेस्ट कर रहा हूँ, ट्राई कर रहा हूँ और ऑलरेडी इसके गेमिंग रिव्यूज जा चुके हैं हमारे गेमिंग जो चैनल पर और इंग्लिश चैनल पर भी हमने स्पीड टेस्ट कंपैरिजन किए हैं गिज्मो टाइम्स में। ये इसका Quad-camera कॉम्बिनेशन और ये इसका है ग्लास बैक जो गोरिल्ला ग्लास फाइव प्रोटेक्शन के साथ आ रहा है। Quad-camera सेटअप है एक अलग। अब ये अगर देखो ये एक जॉयस्टिक जो बटन्स होती हैं ऐसे, तो उसकी तरह दिख रहा है जो हम यूजुअली पी एस फोर या उसके जैसे अगर देखते हैं उसके जॉयस्टिक्स के जैसा है। और यहाँ पर आगे की तरफ अगर आप देखो तो ये रहेगा 6.61 इंच का डिस्प्ले जो गोरिल्ला ग्लास 5 प्रोटेक्शन के साथ आ रहा है, और ये है super AMOLED technology display. Phone को साइड रखते हैं, बाकी बात करेंगे बाद में उसके बारे में। अभी के लिए देखते हैं कि आपको उसके अलावा क्या-क्या मिल रहा है बॉक्स के अंदर। एक तो रहेगा USB type C cable, जो तो एक स्टैंडर्ड है क्योंकि यहाँ पर आपको USB type C connectivity मिल रही है। और उसके अलावा ये रहेगा इसका इंटरनेशनल ट्रैवल अडेप्टर, क्योंकि ये इंडियन यूनिट है नहीं तो इसका सॉकेट भी ऐसे मिलेगा आपको। और इसके स्टैंडर्ड जो है स्पीड्स के वो है इलेवन वी थ्री ए, इसका मतलब thirty three watt fast charging यहाँ पर आपको मिल रहा है। तो ये है इसके मेजर फीचर्स, मतलब तो ये है इसके बॉक्स पैकेज कंटेंट्स। अब हम वापस चलते हैं फ़ोन की तरफ और देखते हैं कि आपको यहाँ पर क्या एक्सपेक्ट करना चाहिए। तो ये है Redmi K30 Ultra और इसके अगर हम पोर्ट्स की बात करते हैं, जैसे मैंने कहा था हेडफोन जैक यहाँ पर आपको दिख ही नहीं रहा। बॉटम की तरफ ये एक सिंगल सिम स्लॉट है जो ट्रे दी गई है नीचे की तरफ, और USB type C यहाँ पर पोर्ट मिल रहा है। और हेडफोन जैक है नहीं तो माइक्रोफोन तो है, स्पीकर भी है, स्पीकर भी बॉटम की तरफ है। ऊपर की तरफ आपको ये है पॉपअप सेल्फी कैमरा और उसके अलावा सेकेंडरी माइक्रोफोन है और यहाँ पर आईआर ब्लास्टर है जो कि एक रिमोट में काम करता है। राइट की तरफ आपको बटन्स मिल रहे हैं, पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर बटन, और लेफ्ट की तरफ कुछ नहीं, सिर्फ एंटीना बैंड्स मिलेंगे। तो ये एक प्रॉपर अंदर की तरफ एल्यूमिनियम रहेगा और बाहर की तरफ ग्लास रहेगा। एक अच्छा सा एक बिल्ड यहाँ पर दिया गया है, मगर डिवाइस सिंगल हैंडेड यूसेज के लिए अच्छा नहीं रहेगा क्योंकि काफ़ी बड़ा फ़ोन है ये six point six seven inch display. और वैसे क्योंकि Xiaomi का MIUI जो बाहर वाला होता है वो काफ़ी अलग होता है, मतलब इसका है तो चाइनीज़ लैंग्वेज यहाँ पर, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। इसका जो कंटेंट आउटपुट होता है यहाँ पर आप ऊपर ट्राई करोगे तो आपको MIUI में वो जो आ, हमें एक्सपेक्ट करते हैं कि यहाँ पर ऐप ड्रॉर मिल जाना चाहिए, बट वो नहीं, यहाँ पर ऐसे कंटेंट मिल जाता है और सब कुछ आपको होम स्क्रीन पर मिलेगा। ये रहे इसके एप्लीकेशंस, वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है देखना क्योंकि यहाँ पर ये अलग कंट्री के जो MIUI होते हैं वो थोड़े अलग ही होते हैं। हम पहले बेंचमार्क ही देख लेते हैं तो आपको पता चलेगा कि इसका स्कोर क्या है बेंचमार्क का। तो यहाँ पर एक तो गूगल पे सर्विसेज नहीं है, इसलिए ऐप्स में थोड़ी दिक्कत होती है ओपन करने में। ये इसका बेंचमार्क स्कोर ऑलमोस्ट पाँच लाख के आसपास का स्कोर है। जीपीयू सीपीयू स्कोर्स काफ़ी ज़्यादा है, तो वो एक अच्छी बात है। मेमोरी और यूएक्स का स्कोर अगर हम इसको Qualcomm Snapdragon 855 plus के साथ कंपेयर करते हैं तो स्कोर्स काफ़ी सिमिलर रहेंगे सीपीयू जीपीयू के। मेमोरी और यूएक्स तो वैसे डिपेंड करता है स्मार्टफोन के ऊपर और उसके यूआई के ऊपर। और माई डिवाइस में अगर हम जाते हैं तो ये रहा Dimensity thousand plus, Mali G seventy seven M C nine G P U है यहाँ पर। और rear camera combination sixty four M P का जो एफ वन पॉइंट नाइन कैमरा वो है प्राइमरी कैमरा, तेरह मेगापिक्सल का वाइड एंगल कैमरा है, वन नाइनटीन डिग्रीज का यहाँ पर वाइड एंगल व्यू मिलता है, पाँच मेगापिक्सल का टेलीफोटो कैमरा, उसके साथ साथ वही मैक्रो कैमरा की तरह काम आएगा, और एक दो मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा दिया गया है। कैमरा एप्लीकेशन अगर हम ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फोटो पोर्ट्रेट, उसके अलावा यहाँ पर आपको मोर ऑप्शंस में सिक्सटी फोर एम पी का डेडिकेटेड मोड मिल जाएगा। व्लॉग का ऑप्शन है, फ्रंट एंड बैक अगर साथ में अगर आपको एक पॉपअप की तरह दिखाना हो तो वो भी आप यहाँ पर दिखा सकते हैं। पोर्ट्रेट मोड में यहाँ पर आप उसका ब्लर लेवल चेंज कर सकते हैं। फोटो वीडियो, वीडियो में फोर के रिकॉर्डिंग शायद मिल जाए, हाँ four K at thirty F P S की पॉसिबिलिटी है यहाँ पर। और थाउजेंड एटी आप सिक्सटी एफ पी एस में ले सकते हैं। तो ये बाकी के इसके फीचर्स है। अगर हम सेल्फी कैमरा इसका ओपन करते हैं तो ये सबसे बड़ी बात इसकी रहेगी, मतलब कैमरा के हिसाब से एक अभी तक Xiaomi ने Redmi K20 series में भी वो दिया था और वो कंटिन्यू किया है यहाँ पर। अगर हम इसको ओपन करते हैं तो देखिए यहाँ पर ये सेल्फी कैमरा विद वो लाइटिंग यहाँ पर वो अच्छी तरह से आपको पता चलता है कि यहाँ पर एक लाइट यहाँ पर चमक रही है और सिर्फ वो कैमरा एरिया में नहीं, नीचे डिस्प्ले में भी एक अच्छे से इफेक्ट के साथ होती है। और बार बार करने से यहाँ पर हमें नोटिफिकेशन भी आ जाएगा कि you are opening the front camera too frequently. तो वो तो है, यहाँ पर हम तो डेमो दे रहे हैं, वैसे यूज़र्स को इतनी बार इसको ओपन नहीं करना चाहिए। तो बस ये इसके सेल्फी कैमरा के बारे में है। और अब उसके अलावा अगर हम दूसरे बात कर लेते हैं इसके सेटिंग्स के अंदर की बात, तो ये अभी के लिए यहाँ पर मिल रहा है MIUI 12 के साथ। तो आगे जाके MIUI के 13 अपडेट भी आ जाएगा जब वो एक्चुअली अनाउंस होगा। ये अभी का सबसे लेटेस्ट MIUI version है और ये आएगा एंड्रॉयड 10 बेस्ड। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है एंड्रॉयड 10 अभी का सबसे लेटेस्ट एंड्रॉयड वर्जन, जो 11 तो वैसे अनाउंस हो गया, काफ़ी स्मार्टफोन से आ गया है, मगर Xiaomi के जो डिवाइसेस है जिसमें MIUI 12 आ रहा है वो एंड्रॉयड 10 बेस्ड ही है। और ये रहे इसके मेजर स्पेसिफिकेशंस। तो यहाँ पर आपको पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं दिख रहा है क्योंकि ये है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर। तो एक तरह से आप देखो काफ़ी एक फुली लिट स्मार्टफोन कह सकते हैं हम इसको, क्योंकि in display fingerprint sensor, popup selfie camera और बैटरी के हिसाब से भी चार हज़ार पाँच सौ एम एच की बैटरी मिल रही है और 33 वाट का फास्ट चार्जिंग भी यहाँ पर आपको दिख रहा है। U S B type C two point zero है ये। और यहाँ पर जो प्रोसेसर है सेवन नैनोमीटर प्रोसेसर, उसका मैक्सिमम क्लॉक स्पीड रहेगा टू पॉइंट सिक्स गीगाहर्ट्ज़, तो वो भी एक बड़ी अच्छी बात है। और जब हम गेम खेल रहे थे इसमें तो वैसे यहाँ पर हेडफोन जैक नहीं है, तो मैं वीडियो बनाने के लिए कम से कम इसमें गेम खेल रहा था स्पीकर्स के ऊपर। तो वो यूजुअली जब हम स्पीकर्स पे खेलते हैं तो एक दिक्कत की बात ये होती है कि सिंगल स्पीकर जब होता है तो आउटपुट सिर्फ बॉटम से आता है, और जब हम पबजी मोबाइल जैसे गेम्स खेलते हैं तो वो इतना ईजी नहीं होता आपको डिटेक्ट करना कि कहाँ पर एनिमी है और कैसे शूटिंग हो रहा है। यहाँ पर ड्यूअल स्टीरियो स्पीकर्स है, तो वो एक अच्छी बात है कि यहाँ पर एक अच्छा सा आउटपुट मिलता है दोनों तरफ से, तो आपको लेफ्ट एंड राइट का एक कॉम्बिनेशन अच्छे से समझ में आता है जब आप एफ पी एस गेम्स खेल रहे हो। तो ये है Redmi K30 Ultra का एक क्विक अनबॉक्सिंग और हैंड्स ऑन इसके फीचर ओवरव्यू के साथ। अगर आपको और कुछ इस डिवाइस के बारे में जानना है तो आप नीचे कमेंट कीजिए, मैं इसको थोड़े दिन के लिए यूज़ तो कर रहा हूँ तो इसके बारे में और बता सकता हूँ, मगर इंडिया में कब लॉन्च होगा उसका कोई आइडिया नहीं, या लॉन्च होगा भी या नहीं वो भी पता नहीं। मगर मैंने ये डिवाइस मंगवाया था सिर्फ एक रीज़न के लिए कि इसके अंदर आपको मिल रहा है एक नया चिपसेट जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा हमारे लिए देखना कि इसका परफॉर्मेंस कैसे रहेगा, क्योंकि आगे जाके हम ये वाला चिपसेट काफ़ी स्मार्टफोन्स में देख सकते हैं। तो ये था Redmi K30 Ultra के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगे। अगर लगे तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब कीजिए Gizmo Times Hindi को। देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपको अगले वीडियो में।